हाय एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं cellular respiration. जैसे कि हम लोगों ने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि किस टाइप के Questions जो हैं वो Upsc में पूछे जाते हैं cellular respiration को लेके। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे आखिर cellular respiration में होता क्या है। Cellular respiration में क्या होता है, अगर हम देखें तो जो भी सब्सटेंस होते हैं, चाहे वो carbohydrate हो, चाहे वो प्रोटीन हो, चाहे वो लिपिड हो, वो ब्रेक डाउन होते हैं हमारी बॉडी के अंदर जाके और प्रोड्यूस करते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स। अभी जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं वो जब ब्रेक डाउन होते हैं तो वो बनाते हैं एनर्जी, वो रिलीज़ करते हैं एनर्जी। और वो रिलीज़ क्यों करते हैं एनर्जी? क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस के दौरान प्रोड्यूस होते हैं जिनके अंदर एनर्जी रहती है, तो वो लोग एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। सो, अगर हम लोग स्टेप की बात करें तो कौन-कौन से स्टेप्स आते हैं cellular respiration में। जो पहला स्टेप होगा वो होगा Glycolysis. Glycolysis जो स्टेप है वो हर जगह कॉमन होगा, भले ही आप एरोबिक की बात करें या एनारोबिक की, दोनों में ही Glycolysis आएगा। Glycolysis में क्या होता है, जो Glucose होता है वो कन्वर्ट होता है किसमें, pyruvate में। Glucose जब pyruvate में कन्वर्ट होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं Glycolysis. अब Glycolysis जो है वो टेन स्टेप प्रोसेस है। यहाँ पर टेन, यहाँ पर, अ, स्टेप्स के थ्रू आपको Glucose से pyruvate बनता हुआ दिखाई देगा। अब जो सेकंड स्टेज की बात करें तो सेकंड स्टेज आता है हमारा pyruvate से एसिटाइल कोएंजाइम बनाने का, एसिटाइल कोएंजाइम। अब इसमें जो एक मेन मेजर यहाँ पर एंजाइम जो काम करता है वो होता है pyruvate डिहाइड्रोजिनेस। डिहाइड्रोजिनेस यहाँ पर ये जो हमारा एंजाइम है वो काम करता है। इसके बाद जो तीसरा स्टेप आता है वो क्या होता है, एसिटाइल कोएंजाइम से क्या बनाना, काफ़ी ज़्यादा ATP, NADPH and FADH, FADH2। ये सब क्या है, ये है एनर्जी कैरियर। इन सब के अंदर एनर्जी बंद रहती है जिसको आखिर में रिलीज़ किया जाता है, जिससे कि हमें और एटीपी मिल सके। तो इसके बाद कौन सा चौथा स्टेप होगा, चौथा स्टेप होगा हमारा electron transport chain and oxidative phosphorylation.
ये हमारा स्टेप होगा। इसमें क्या होगा, इसमें जो ये NADPH है और जो हमारा FADH2 है, इसमें से हम लोग रिलीज़ करेंगे energy in a form of ATP। ये हमको और एनर्जी रिलीज़ करने में मदद करता है ये स्टेप। तो कुल मिला के हमारा जो respiration में पूरा मोटो क्या होता है, respiration का हमारा जो मेन मकसद है वो क्या है, वो ये है कि हमें जो मॉलिक्यूल्स मिले हैं उसमें से हमको एनर्जी रिलीज़ करनी है और एटीपी के फॉर्म में उसे रखना है, जिसके लिए ये सारे प्रोसेस हुए। तो हम लोगों ने कितने प्रोसेस हमें ध्यान देने हैं, हम लोग को ध्यान देने हैं यहाँ पर पहला Glycolysis, दूसरा pyruvate से एसिटाइल कोएंजाइम बनाना, तीसरा एसिटाइल कोएंजाइम से ATP, NADPH and FADH बनाना जो कि है kreb's cycle और सिट्रिक एसिड साइकिल। चौथा पार्ट है electron transport chain से हमें FADH2 and NADPH में से एटीपी प्रोड्यूस करना। सो, इतने को हम लोग पढ़ के पूरा का पूरा cellular respiration कवर कर सकते हैं। इसमें से हम लोग सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग Glycolysis। Glycolysis में ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती है। इसके बाद Glycolysis के बाद अगर आप एरोबिक की बात करें तो उसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी, अगर आप एनारोबिक की बात करें तो उसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होगी। सो हम लोग अगली वीडियो में पढ़ने वाले हैं Glycolysis। This is all for today's video. Thank you so much.